Hi friends, welcome back to my channel Pushpalata kitchen. Pushpalata kitchen को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन दबाएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए मैं आज की रेसिपी स्टार्ट करती हूँ।
फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ soyabean bhurji की रेसिपी, जो कि बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत हेल्दी भी होती है, क्योंकि इसके अंदर प्रोटीन बहुत अधिक पाया जाता है, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट और फाइबर। क्योंकि ये सब्ज़ी बहुत झटपट बनने वाली सब्ज़ी है और बहुत ही जल्दी बन जाती है कभी भी। और लॉकडाउन चल रहा है तो अभी सब्जियां भी नहीं मिल रही हैं, तो हम इसको अपने घर में बना सकते हैं। तो चलिए मैं बताती हूँ कैसे बनाया है। तो फ्रेंड्स, इसको मैंने तो यहाँ पे मैंने सोया ग्रेन्यूल्स लिया है और उसको मैंने गर्म पानी में डाल दिया है और उसको भिगोने के बाद फिर मैंने उसको छान लूँगी। और यहाँ पे ये मैंने छान लिया है और ये मैंने निकाल लिया है। यहाँ पे आप सोयाबीन भी ले सकते हैं, उसको भिगो के उसको ग्राइंड कर लीजिए तो ऐसा हो जाएगा। यहाँ पे मैंने जो सामग्री ली है, यहाँ पे लिया है मटर और ये सोयाबीन लिया है और ऑनियन लिया है, चिली लिया है, जिंजर, टोमेटो और कुछ काजू लिए हैं मैंने। और उसके बाद हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे
कढ़ाई और उसके बाद मैंने इसमें डाला है ज़ीरा, और जीरा चटकने के बाद फिर इसके अंदर मैं डालूँगी ग्रीन चिली और जिंजर ग्रेट किया हुआ। और उसके बाद इसको थोड़ा सा हम ऐसे करके भून लेंगे। और उसके भुनने के बाद फिर इसके अंदर हम ऐड करेंगे काजू थोड़े। काजू आप टुकड़े में भी कर सकते हैं, ऐसे भी डाल सकते हैं। साथ में इसको भी थोड़ा सा हम भून लेंगे तो इससे हमारा जो काजू का फ्लेवर है वो ऑयल के अंदर अच्छे से आ जाएगा और बहुत टेस्टी लगेगी हमारी सब्ज़ी। तो अभी ये हो गया। उसके बाद हम इसके अंदर अनियन डालेंगे। अनियन को भी साथ में अच्छे से भून लेंगे और अच्छे से भूनने के बाद इसको हम हिला लेंगे हम और इस तरह हिलाते हुए इसको भून लेंगे, क्योंकि हमने काजू डाला हुआ है तो कहीं काजू जले नहीं, इसलिए हमें कंटिन्यू से हिलाते हुए इसको हमें भुनना है। तो अभी आप देख सकते हैं हमारे काजू और अनियन भुन गए हैं। तो अब यहाँ पे हम चॉप किए हुए टोमेटो डाल रहे हैं और यहाँ पे चॉप टोमेटो ही लेना है। आप चाहें तो आप ग्राइंड भी ले सकते हैं, लेकिन इसको हम यहीं पे गलाएंगे और अच्छे से तो भी अच्छा बनेगा सब्जी। तो यहाँ पे हम टोमेटो को रख दिए हैं और डाल दिए हैं। अब यहाँ पे हम डालेंगे थोड़ा सा हल्दी और यहाँ पे डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, थोड़ा सा जितना डालेंगे कि हमारे जो टोमेटो हैं वो जल्दी से अच्छे से गल जाए। तो क्योंकि जो टोमेटो होते हैं उनके पीसने का और खड़े का अलग-अलग टेस्ट होता है। अब यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है जो मैंने मटर लिया था।
तो अभी हमारे टोमेटो गल गए हैं, एक बार हम कवर करेंगे तो एक दो मिनट और हम इसको पकाएंगे। तो अभी देख सकते हैं कि थोड़ा हमारा टोमेटो गल गया है। तो यहाँ पे हम इसको चला लेते हैं और चलाने के बाद फिर हम यहाँ पे ऐड करेंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर एक चम्मच। आप अपने अनुसार मसाले कर सकते हैं, मैंने यहाँ पे अपने हिसाब से लिया है। और थोड़ा मैंने किचन किंग मसाला यहाँ पे ऐड किया है। और उसके बाद हमने यहाँ पे इसको मिला लेंगे हम। और अच्छे से मिलाने के बाद थोड़ी देर हम इसको भूनेंगे और ताकि हमारे मसाले अच्छे से तेल के अंदर अच्छे से भुन जाएं। और ये जब हमारे ये भून के और ऑयल हो जाएगा, छोड़ देगा, उसके बाद इसके अंदर हम ऐड करेंगे, एक बार हिला लेंगे इसको हम। और हिलाने के बाद फिर अभी बहुत अच्छे से हो गया है। तो अब हम यहाँ पे सोया के जो चूरा है और जो हमने भिगोया था उसको हम ऐड कर देंगे। और यहाँ पे हमने ऐड कर दिया है, देख सकते हैं आप। और ऐड करने के बाद फिर हमें जो नमक हमने पहले से ऐड किया हुआ है थोड़ा सा और हम इसके अंदर ऐड करेंगे और उसके बाद टेस्ट के अनुसार, और फिर हम कवर कर देंगे एक दो मिनट बाद। फिर हम इसको थोड़ा एक दो मिनट बाद हिला लेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने यहाँ पे अब मैं नमक ऐड कर दिया है। और ऐड करने के बाद फिर हम इसको हिला लेंगे और उसके बाद फिर हम इसको कवर कर देंगे। तो यहाँ पे हमने कवर कर दिया, एक दो मिनट पकाएंगे, उसके बाद फिर से ओपन करेंगे, फिर से चलाएंगे। तो आप देख सकते हैं और एकदम बढ़िया कलर आ गया है, सब्जी भी अच्छे से गल गई है। अब यहाँ पे मैंने एक नींबू का रस ऐड किया है और उससे टेस्ट बहुत अच्छा आ जाएगा। तो और यहाँ पे हमने लास्ट में गरम मसाला ऐड करके मिक्स कर दिया है। तो अभी आप देख सकते हैं सब्जी हमारी रेडी हो गई है, परफेक्ट तरीके से बन के रेडी है और इसका कलर टेक्सचर सब बहुत अच्छा आया है। और अब हम यहाँ पे देख सकते हैं आप कितना अलग-अलग बना है एकदम।
बहुत ही अच्छा बना है।
तो फ्रेंड्स इसको अब मैं सर्व कर लेती हूँ। तो मैंने एक बाउल लिया है, उसके अंदर मैंने इसको सर्व कर दिया है। तो सब्ज़ी हमारी बहुत टेस्टी बनी है, बहुत अच्छी बनी। इसको आप पूरी पराठे के साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इसको लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं बच्चों के। और, और जब भी आपके पास कोई सब्ज़ी अवेलेबल नहीं हो तो ये सब्ज़ी आप बना सकते हैं। हेल्दी भी होती है, प्रोटीन से भरी होती है, बहुत ही ज़्यादा। यहाँ पे मैंने गार्निश कर दिया है और साथ में बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट भी आता है। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये मेरी soyabean bhurji अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट कर दीजिएगा और मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको कैसी लगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को दबा के प्रेस कर दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन मिले। मिलती हूँ फिर एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye friends, thanks for watching my video, bye bye, take care.